Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे topic result of division of labour, class 10th की political science, chapter number 3, gender religion caste. Last वाले वीडियो में हमने देखा था Division of Labour का मतलब क्या है, जिसमें हमने जाना था कि हमारी सोसाइटी में सोसाइटी ने ही मतलब डिसाइड कर रखा है कि घर में कौन काम करेगा, बाहर कौन काम करेगा। तो इस प्रकार का जो मतलब हमने परसेप्शन डेवलप कर लिया है कि घर का सारा काम महिलाएं करेंगी, बाहर का सारा काम पुरुष करेंगे, तो इससे क्या नतीजा निकल के आता है ना, और बाद में क्या हुआ, ये सारी चीज़ हम देखेंगे। Result of division of labour. तो result of division of labour, पहला रिजल्ट तो ये रहा कि जब सारी महिलाएं यार घर में ही काम करेंगी तो भैया उनको पॉलिटिक्स में आने की जो है मतलब जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, लिमिटेड हो जाएगा। तो the result of division of labour is that women's role in public life specially in politics is minimal in most societies. जहाँ पर सोसाइटीज में अगर ऐसा कर दिया जाता है कि महिलाएं घर के अंदर ही रहेंगी, घर से बाहर नहीं जाएंगी, तो नॉर्मल सी बात है वो पब्लिक लाइफ में तो कभी भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगी। पब्लिक लाइफ का मतलब है, एक तो स्पेशली पॉलिटिक्स की बात करें तो वहाँ तो बहुत मिनिमल रोल हो जाता है। मिनिमल का मतलब है कम से कम। दूसरी बात, अब जब घर में रहेंगे तो वो जो एजुकेशन प्रॉपर प्राप्त नहीं करेंगे तो बाहर अगर नहीं जाएंगे तो उस गवर्नमेंट जॉब में भी नहीं जा सकती, सरकार में भी मतलब सरकार के साथ भी मिलकर कोई काम नहीं कर सकती ना। अगर घर से बाहर निकलेंगे, सीधी सीधी बात है, एजुकेशन प्राप्त करेंगे, एजुकेशन में चाहे वो डॉक्टरी की, इंजीनियरिंग की या ह्यूमैनिटीज़ की, किसी भी टाइप की एजुकेशन प्राप्त करते हैं तो किसी भी जगह पर जा सकते हैं, डॉक्टर बन सकते हैं, इंजीनियर बन सकते हैं, टीचर बन सकते हैं, साइंटिस्ट बन सकते हैं, कोई भी चीज़ बन सकते हैं। मगर अगर घर में ही उनको रखोगे तो पब्लिक लाइफ में जाने का मौका क्या हो जाता है, कम से कम हो जाता है। Earlier only men were allowed to take part in politics. Gradually gender issue was raised in politics. तो देखो यहाँ इस वीडियो में, इस टॉपिक में, इस बुक में ज़्यादातर ये जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन की बात कही जा रही है, यहाँ पर हमारा सेंटर में है पॉलिटिक्स, है ना। तो महिलाओं का पॉलिटिक्स में रोल जो था बहुत मिनिमल था। शुरू शुरू में पॉलिटिक्स में जाने की मतलब सारी की सारी पॉलिटिक्स में भाग लेने की जिम्मेदारी या सबसे ज़्यादा परमिशन किसको दी, मैन को दी। ओनली मैन ही जो थे पहले पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करते थे। महिलाओं का पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेशन ना के बराबर था, ना के बराबर। बहुत कम महिलाएं ऐसी थी जो पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करती थी, ज़्यादातर मैन ही पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करते थे। फिर धीरे धीरे जब देश हमारा आज़ाद हो गया, अगर हम स्पेशली देश की बात करें 1947 के बाद धीरे धीरे जब हम प्रोग्रेस करने लगे तो फिर ये इशू आने लगा, not only in India, दुनिया भर में इशू आने लगा कि महिलाओं का रोल जो है पॉलिटिक्स में बढ़ना चाहिए। ये जो जेंडर इशू है कि बस मैन ही पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करेंगे, इसको विरोध किया जाने लगा है ना। रिसेंटली मैं आपको बता दूं, ताज़ा ताज़ा अभी तो हमारी पार्लियामेंट जो है वहाँ पे एक नया एक्ट बन चुका है जहाँ पर महिलाओं को 33% जो सीटें लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली में रिजर्व कर दी गई। इससे पहले जो लोकल गवर्नमेंट है हमारी, है ना, लोकल गवर्नमेंट मतलब जहाँ पे रूरल गवर्नमेंट होती है, एक अर्बन गवर्नमेंट होती है, वहां पर 1/3 सीट ऑलरेडी रिजर्व कर दी है महिलाओं के लिए। तो ये अब की बात कर रहा हूं मैं, करंट वाली। मगर क्या ये चीज़ डायरेक्ट आ गई? नहीं, इसके लिए महिलाओं को बहुत लंबा संघर्ष करना पड़ा, आवाज़ उठानी पड़ी, तब जाके ये सारी चीज़ें मिली, ठीक है।
नेक्स्ट दे रखा है women in different part of the world organise and protested for equal rights. अब जब महिलाओं का जब रोल लिमिटेड था तो दुनिया भर में महिलाओं ने, है ना, ऑर्गेनाइज और प्रोटेस्ट किए थे। मतलब आपको देखने को मिलेगा दुनिया भर की महिलाओं ने जगह जगह पे जाके प्रोटेस्ट किए थे कि भाई हमें इक्वल राइट दिए जाएं, जो राइट मैन को दिए जा रहे हैं वही राइट वुमेन को दिए जाएं। तो इसके लिए महिलाओं को पूरी दुनिया में, not only in India, throughout the world, India से ज़्यादा तो वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा डिमांड हुई थी, ठीक है। इंडिया में तो फिर भी एक अच्छी चीज़ है कि हमारा देश जब आज़ाद हुआ था तो हमने कोई पॉलिटिकल राइट्स में डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया, सबको बराबर दिए थे। बट अपने यहाँ तो ये था कि थोड़ा सोसाइटी मतलब आगे नहीं बढ़ने दे रही थी, कॉन्स्टिट्यूशनल कोई ऐसा इश्यू नहीं था, है ना। बाकी दुनिया में कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यू था, ठीक है। तो पूरी दुनिया की महिलाओं ने इक्वल राइट्स के लिए क्या किए, प्रोटेस्ट किए। और इन प्रोटेस्ट में डिमांड की गई कि महिलाओं का पॉलिटिकल और लीगल जो स्टेटस है महिलाओं का, इसको इन्हेंस किया जाना चाहिए, इन्हेंस मतलब इंप्रूव करना चाहिए, और साथ ही साथ में एजुकेशनल और कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ को भी बढ़ाना चाहिए। एजुकेशन में भी महिलाओं को प्रायोरिटी मिलनी चाहिए और कैरियर अपॉर्चुनिटी उनको जो करना है अपनी लाइफ में, जो बनना है, वहाँ पर भी उनको इम्प्रूव किया जाना चाहिए, वहाँ पर भी उनको मौका मिलना चाहिए। वो जो पढ़ना चाहती हैं उनको ऑप्शन मिलना चाहिए, वो जो बनना चाहती हैं वो ऑप्शन मिलना चाहिए, तभी तो इम्प्रूवमेंट होगा, तभी तो वो पॉलिटिक्स में आएंगी। पहले कुछ पढ़ेंगी लिखेंगी, ठीक है। तो इन सब चीज़ों की डिमांड होने लगी। ये जो मूवमेंट दुनिया भर में स्टार्ट हो चुके थे कि इक्वल राइट चाहिए महिलाओं के लिए, है ना, जितने राइट पुरुषों के लिए उतने महिलाओं के लिए होने चाहिए। ये जो रेडिकल मूवमेंट स्टार्ट हुए थे, रेडिकल मतलब एकदम तुरंत, मतलब या यूँ कह लो एकदम मेजर चेंजेज लाने की जहाँ पे बात कही जा रही थी कि जो चीज़ पुरुषों को दी जा रही है, जो चीज़ मेल को दी जा रही है, वही चीज़ फीमेल को मिलनी चाहिए। तो इनको बोला गया था रेडिकल मूवमेंट्स, है ना। ये जो रेडिकल महिलाओं के जो मूवमेंट्स थे, जो बात कर रहे थे कि we need equality है, पर्सनल लाइफ में भी as well as family life में भी, व्यक्तिगत लाइफ हो फैमिली लाइफ हो, हमें हर जगह पर इक्वलिटी चाहिए। इन्हीं मूवमेंट को बोला गया फेमिनिस्ट मूवमेंट। तो जब भी ध्यान रखना फेमिनिस्ट मूवमेंट क्या थे, अगर मैं एक सिंपल सी अगर एक लाइन में अगर मैं बताऊँ, फेमिनिस्ट मूवमेंट वो है जहाँ पर मेल हो या फीमेल हो, दोनों के लिए इक्वल राइट्स की बात की गई थी, उसको हम बोलते हैं फेमिनिस्ट मूवमेंट। तो जितने भी फेमिनिस्ट पीपल होते हैं वो बात करते हैं महिला हो या पुरुष, दोनों को बराबर अधिकार मिलने चाहिए, कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए, उन लोगों को बोलते हैं फेमिनिस्ट। तो एक आइडियोलॉजी भी डेवलप हुई जिसको हम बोलते हैं फेमिनिज्म। क्या बोलते हैं? फेमिनिज्म। फेमिनिज्म एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है जो एडवोकेट करती है, जो बात करती है, जो कहती है कि यस वुमेन को मैन के बराबर राइट मिलने चाहिए, ठीक है। तो जब उनको लगा महिलाओं को बाद में, जब देश हमारा भी आज़ाद हो गया, दुनिया भर में भी अलग अलग कंट्रीज इंडिपेंडेंट हो गए थे सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद, तब उनको लगा कि यार हम बहुत पिछड़े हुए हैं, तो उन्होंने अपने राइट्स के लिए दुनिया भर में प्रोटेस्ट किया और इन्हीं प्रोटेस्ट को या इन्हीं मूवमेंट को बोला गया था फेमिनिस्ट मूवमेंट, जो डिमांड कर रहे थे कि वुमेन्स को भी इक्वल राइट मिलने चाहिए, ठीक है। अब एक कंसेंसस डेवलप होने लगी धीरे धीरे कि यस यार, हाँ, महिलाओं का रोल जो है सोसाइटी में बढ़ना चाहिए। अब देखो जब धीरे धीरे जब ये मूवमेंट होने लगे तो दुनिया को भी समझ में आने लगा, जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो समझदार हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, उनको भी समझ में आने लगा कि नहीं, महिलाओं का रोल भी क्या होना चाहिए, इंप्रूव होना चाहिए सोसाइटी में। महिलाएं भी अगर पार्टिसिपेट करेंगी तो इससे हमारे देश को भी फायदा है, जीडीपी को भी फायदा है और बहुत सारी समस्याएं भी इससे सॉल्व हो सकती हैं। तो आज की डेट में आप देखो पूरी दुनिया में, not only in India, पूरी दुनिया में महिलाएं साइंटिस्ट की तरह, डॉक्टर्स की तरह, इंजीनियर्स की तरह, लॉयर्स की तरह, मैनेजर्स की तरह, लॉयर्स LAW कर देना, लॉयर्स की तरह और मैनेजर्स, कॉलेज और यूनिवर्सिटी टीचर्स की तरह काम कर रही हैं। ये जो आज की डेट में महिलाएं अब हर जगह आपको देखने को मिलेंगी। पहले इन पोजीशन को, इन जॉब को सूटेबल नहीं समझा जाता था महिलाओं के लिए। पहले तो महिलाओं को बस घर में रहो भैया ना, ऐसा माना जाता था। मगर अब जब ये फेमिनिस्ट मूवमेंट होने लगे, दुनिया भर में प्रोटेस्ट होने लगे, अवेयरनेस फैलने लगी, तो आज देखो हर जगह पर आपको महिलाएं देखने को मिलेंगी। रिसेंटली आपने देखा होगा चंद्रयान 3 में ये सारी वुमेन साइंटिस्ट हैं, मोदी जी मिलने भी गए थे, ठीक है। तो ये खुशी होती है। और आज की डेट में अपने इंडिया की बात करें तो हमारी प्रेजेंट की जो हमारी प्रेसिडेंट है, भारत की प्रेसिडेंट है, वो भी महिला हैं, द्रौपदी मुर्मू है ना। कई स्टेट्स में सीएम जो हैं आपको देखने को मिलेगा, कई महिलाएं रह चुकी हैं और हैं भी। जैसे आप वेस्ट बंगाल में देख लो, ममता बनर्जी हैं, राजस्थान में पहले वसुंधरा राजे रह चुकी हैं, ठीक है, यूपी में मायावती जी रह चुकी हैं। तो कई जगह पर महिलाएं क्या कर रही हैं, अपने इंडिया में भी बहुत अच्छा काम कर रही हैं। तो अब ये डायरेक्ट नहीं आई भाई, इसके लिए संघर्ष करना पड़ा इनको। क्या करना पड़ा? संघर्ष। इवन अगर आप देखो आज की डेट में कुछ कंट्रीज है जिनको बोलते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में आपके नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड आपने नाम सुने होंगे यूरोप में, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क है ना, आइसलैंड, ये एक हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा महिलाओं का जो पार्टिसिपेशन है सबसे ज़्यादा है पब्लिक लाइफ में, ठीक है। तो ये ऐसे देश हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रीडम है, एक्सट्रीम फ्रीडम है, समझ लो। और ये देश ना हमेशा हर चीज़ में आगे रहते हैं। जब भी कोई भी इंडेक्स आता है, जब भी कोई भी मतलब बात की जाती है कि ह्यूमन डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा कहाँ है, तो इन देशों का नाम सबसे आगे रहता है। यहाँ पर महिलाओं का पार्टिसिपेशन जो है सबसे ज़्यादा हाई है, बहुत ज़्यादा लिबर्टी है, बहुत ज़्यादा इक्वलिटी है यहाँ पर, है ना। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much. Keep learning, keep enjoying and God bless you all.